If else, इसमें क्या होता है कि या तो ट्रू हो सकता है या फॉल्स हो सकता है। तो उस कंडीशन के बेस पे हम ये डिसाइड करेंगे कि कौन सा पार्ट एग्जीक्यूट होना है और कौन सा नहीं होना है। तो if else, तो इसमें if else के हो सकते हैं या बस इफ़ हो सकता है। तो अभी जो है हम सिंगल स्टेटमेंट की बात करते हैं। सिंगल स्टेटमेंट, सिंगल स्टेटमेंट में क्या होता है, जैसे इफ़ बस अगर कंडीशन हमारी ट्रू मिली तो लाइन एग्जीक्यूट करने हैं, अदरवाइज कुछ नहीं। तो इसमें हमारा ये जो फ्लो चार्ट है, अब यहाँ पे क्या होगा कि कंडीशन सबसे पहले चेक होगा। यहाँ पे क्या कोई कंडीशन अगर ट्रू मिलता है, यानी कि अगर वो कंडीशन ट्रू है तो एक जो एडिशनल उसका जो लाइन है वो एग्जीक्यूट होना है और फिर हमारा यहाँ पे आ जाएगा, मतलब रेस्ट ऑफ द जो मतलब फ्लो है प्रोग्राम का हमारा बना रहेगा रिमेनिंग स्टेटमेंट। और अगर वो फॉल्स हो जाता है तो ये लाइन एग्जीक्यूट ही नहीं होगी। ठीक है, इसमें क्या है कि बस हमें एक कंडीशन चेक करना है, अगर वो कंडीशन हमारी ट्रू हो गई तो ये एडिशनल जो लाइन है ये एग्जीक्यूट करनी है, अगर वो कंडीशन फेल है तो हमें कुछ नहीं करना, बाकी हमारा रेस्ट ऑफ द स्टेटमेंट जो है वो ट्रू होगा, मतलब हमारा एग्जीक्यूट होगा। इसी तरीके से इसका दूसरा क्या हो सकता है, या तो ट्रू या फॉल्स इस बेस पे। तो इसमें अब क्या करते हैं कि मल्टीपल स्टेटमेंट, वो क्या था सिंगल स्टेटमेंट, अब इसमें क्या होगा, कंडीशन चेक होगा ट्रू और फॉल्स। अगर ट्रू होता है तो स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट हो, राइट, और अगर फॉल्स हो तो स्टेटमेंट टू एग्जीक्यूट हो जाए, और बाकी ये एग्जीक्यूट होने के बाद rest rest of the statement जो एग्जीक्यूट होगा। सिंपल है एकदम, जैसे एकदम रियल लाइफ की तरह कि अगर हमारे कंडीशन ये ट्रू होता है तो इधर आके ये एग्जीक्यूट हो, और अगर फॉल्स हो जाता है तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो। तो अब क्या है कि इस बेस पे हम एक सिंपल सा प्रोग्राम करते हैं समझने के लिए। तो सिंपल सा प्रोग्राम क्या है कि हमारा कि check if the number entered is entered number is five, मतलब हमें ये चेक करना है कि अब यूज़र से एक नंबर हम ले रहे हैं और चेक करेंगे कि क्या यूज़र जो नंबर दे रहा है वो मतलब फाइव है या नहीं है, बस सिंपल। तो ये किसमें, सिंगल वाले स्टेटमेंट्स में। अब क्या है कि इंटीजर मेन ये बाकी हो गया। एक और बात मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे एंड इंट जो है, बहुत सारे प्रोग्राम में आपको एक तो वॉइड मिलेगा और कहीं कहीं भी मेन भी मिलेगा। तो पहले मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ रिटर्न के बारे में, लेकिन अब क्या है कि हम इसको ओमिट भी कर सकते हैं, नहीं भी लिखेंगे कोई इशू नहीं होगा। लेकिन हाँ, एक ज़रूर ध्यान में रखनी है बात कि अगर कहीं पे कुछ नहीं लिखा होता है, यहाँ पे अगर कुछ नहीं है तो इसका मतलब इंटीजर वो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। ये कई बार कोई वाइवा अगर होता है तो उसमें भी पूछ लेते हैं टीचर लोग, या फिर कोई कंपटीशन में भी हो सकता है। लेकिन तो इसलिए हमें ध्यान देना कि अगर यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब कि वहाँ पर इंटीजर लिखा हुआ है। आगे से हो सकता है कि मैं इसको ना भी लिखूँ। हाँ, यहाँ पे क्या है कि enter a number scan F percent D, वो जो भी है नंबर हमने स्कैन किया, अब क्या है कि if number equal to equal to five, हमने ऑपरेटर में पढ़ा था कि डबल इक्वल क्या होता है कंपैरिजन के लिए, तो हमारा जो नंबर हमने लिया यूजर से वो स्कैन करके नम में ले लिया और पाँच से कंपेयर करना। इफ़ अगर ये कंडीशन ट्रू होती है, क्या है, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो हमारा एक ये लाइन एग्जीक्यूट हो, फिर रिमेनिंग आ जाए। तो सेम वही है कि if number is equal to five तो ये प्रिंट करेगा yes you have entered correct number, चाहे आप लिख सकते हैं yes you have entered five. तो ये हमारा सिंपल सा हो गया।